हेलो दोस्तों नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel the Hari Shankar Bundeli channel में। दोस्तों आज मैं ऐसी लोकेशन पर पहुंचा हूं जो झांसी से 50 किलोमीटर की दूरी पर एक गांव स्थित है जो चिरगांव के नाम से जाना जाता है। आप मेरे पीछे एक किला देख रहे हैं, इसका बहुत ही बड़ा लंबा इतिहास है जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे दोस्तों। और यह भी बताया गया है गांव के व्यक्तियों द्वारा कि यहाँ पर किले का इतिहास जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा पूर्व 1841 ईस्वी में, 25 दिसंबर की बात है। एक बार यहीं आम के बगीचे में एक बार क्या हुआ कि अंग्रेज आए और अंग्रेज़ों ने मोर को मार दिया। ये इतिहास थोड़ा बाद में बताएंगे, पहले किले के बारे में जानेंगे और किले के यहाँ पर जो भी बने हुए हैं कक्ष उनको दिखाएंगे, दिखाने की कोशिश करेंगे और यह भी बताएंगे कि उनमें आज भी छुपा खजाना। तो आइए हम इसको भी दिखाएंगे। देखिए यहाँ पर छोटे छोटे इस प्रकार से नक्काशी हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पर वैसे देखने में तो यह आपको छोटा किला देखने को मिलता है, लेकिन इसका इतिहास बहुत लंबा है। आगे चल के दोस्तों बने रहिए वीडियो में, यह सब दिखाऊंगा। चलते हैं यहाँ से, पहले तरफ से रास्ता निकला हुआ है, लेकिन यहाँ से आने के लिए दोस्तों आपको परेशानी मतलब भटक भी सकते हैं, इसलिए पीछे से भी रास्ता एक निकला हुआ है, वहाँ से भी दिखाएंगे और चलकर वो दिखाएंगे कि कहाँ पर कहा जाता है गांव के व्यक्तियों द्वारा कि इस किले में आज तो बंद कर दिया गया है, लेकिन कुछ कक्ष खुले हुए हैं, उनको दिखाने की कोशिश करते हैं। और कुछ ऐसे भी कक्ष हैं कि जहां पर अंदर जाने के लिए मतलब सख्त मना है, मतलब देख भी नहीं सकते हैं, इस प्रकार से कि बच्चों के लिए बंद कर दिया गया है, बिल्कुल चिनवा दिया गया है। ऐसे ऐसे आप लोग नज़र घुमाएंगे तो ऐसे जंगले को बिल्कुल चिनवा दिया गया, बंद कर दिया कि जैसे अंदर से कोई आत्मा भटकती हो इस किले में अंदर अंदर, क्योंकि आप देख रहे हैं एक गांव के बीचों बीच बना हुआ है यह किला। तो यहाँ पर बच्चे भी घूमने के लिए आते हैं, तो शायद कुछ नुकसान ना हो, बच्चों को कोई दिक्कत ना हो, इसलिए कि इसके आसपास भी खेलते रहें दिन में, और रात में तो इसके आसपास नहीं घूम सकते हैं बच्चे। बहुत ही लंबा इतिहास है। तो हम इस रास्ते होते हुए वहाँ पर जाने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पर कि जाना सख्त मना है, फिर भी हम लोग जा रहे हैं। इस रास्ते होते हुए जाना पड़ता है। और इस किले की यह दुर्दशा केवल एक मोर के कारण हुई है, जो आज इस अवस्था में हमें देखने को मिलता है, क्योंकि इसकी देख रेख नहीं हो रही है इस समय पे, तो इस प्रकार से देखने को मिलता है। तो आइए देखिए, चारों तरफ जंगल ही जंगल हमें देखने को मिलता है। इस प्रकार से हमें आज की अवस्था में देखने को मिलता है। और यहाँ पर एक कक्ष बने हुए हैं और पहले आप लोग देख ही सकते हैं इस प्रकार कि यहाँ पर विद्यालय भी रहा है कुछ समय पहले, लेकिन मैं 1841 ईस्वी की बात कर रहा हूँ, 25 दिसंबर की बात है, तो उसका इतिहास बहुत ही लंबा है। आइए पहले इस किले को यहाँ से अंदर जाने के लिए रास्ता गया हुआ है। यहाँ आ चुके हैं तो यहाँ से देखिए कुछ इस प्रकार से इस किले में डिजाइनें निकली हुई हैं और ऊपर देखेंगे, नज़र घुमाएंगे तो पूरा टूटा हुआ नज़र आता है। जैसे ही यह दुर्दशा केवल एक मोर के कारण हो गई और क्यों हुई ये सब बताएंगे, पहले दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से आज की अवस्था में देखने को मिलता है। और नीचे भी देखेंगे तो पूरा प्रकार से लगता है कि यहाँ पर कोई नहीं आता है, फिर भी हम जाने की कोशिश करते हैं और दिखाते हैं। इस प्रकार से हर जगह टूटा ही मिलेगा और ना कोई इस किले में साफ सफाई है ना कुछ है, इस अवस्था में देखने को मिलता है। आगे के लिए रास्ता निकला हुआ है और पूरा अंधेरा छाया हुआ है, क्योंकि कहा जाता है, देखिए बहुत ही अंधेरा है और यहाँ जाने से के लिए खतरे से खाली नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो पूरे का पूरा मतलब परिवार इसी किले में, जो परिवार यहाँ पर राजा रहा कहते थे वो इसी किले में मतलब ख़त्म हो गए थे। तो इस प्रकार से आज की अवस्था में देखने को मिलता है। नीचे जाने के लिए भी सुरंग निकली हुई है, कुछ ऐसी सुरंग देखने को मिलती है जहाँ पर कोई नहीं जाता है। तो देखिए ऐसे ऐसे कक्ष बने हुए हैं और यहाँ से हम जाने की कोशिश करते हैं और देखिए पूरा किले की दुर्दशा कुछ इस प्रकार से हमें देखने को मिलती है कि पूरा किला एकदम ध्वस्त हो चुका है, यानी कि टूट चुका है। ऐसी कुछ दीवारें यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से आगे भी कुछ दीवारें बनी हुई थी, वो भी टूट चुकी हैं। ऊपर देखेंगे तो पूरी दीवार टूट कर बिखर चुकी हैं। यह इस प्रकार से दुर्दशा हुई है। केवल मोर के कारण ये सब दुर्दशा हो चुकी है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि मैंने यह किला दिखाया, और अब चलते हैं दोस्तों इनके इसके इतिहास के बारे में बात करते हैं कि आखिरकार क्या इतिहास रहा। 1841 ईस्वी 25 दिसंबर की बात है, जब एक बार अंग्रेज यहाँ से गुजर रहे थे और झांसी के लिए जा रहे थे, तो एक अंग्रेज ने इसी चिरगांव के बगीचे में एक मोर को देखा तो मोर को गोली मार दी। जैसी ही गोली मारी, घटना यहाँ के राजा के सैनिक ने देखी, तो सैनिक ने आकर राजा से बताई यह सभी घटना। तो राजा ने आदेश दिया अपने सैनिक को कि जाओ तुम भी अंग्रेज को गोली मार दो। जैसे ही राजा का सैनिक गया और आदेश राजा का पाकर उसने अंग्रेज को गोली मार दी, तो उससे अंग्रेज मर गया। और यह सब बात अंग्रेजों को पता चली, तो अंग्रेजों ने राजा से पहले बात की कि आधा हिस्सा देना पड़ेगा अपने राजपाट का। तो अंग्रेज ने यह सब बात राजा से कही कि आधा राजपाट देना पड़ेगा अपने राजपाट का। तो राजा ने मना कर दिया। तो जैसे ही मना किया तो अंग्रेजों ने इस किले पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण कर दिया तो इस किले में राजा और रानी को काट दिया और तहस नहस कर डाला इस किले को। इसलिए इस किले को ऐसा ध्वस्त देखने को मिलता है और इसकी कोई देखरेख नहीं होती है। और व्यक्तियों के द्वारा इसलिए कहा जाता है कि क्योंकि इसी किले में राजा और रानी की मौत हो गई थी, तो आज भी कहा जाता है कि आज भी राजा की आत्मा इसमें रखती है। और जो भी राजा की वो संपत्ति धन दौलत रखी हुई थी, आज भी लोगों के द्वारा सुनने को मिला है कि ऐसे कक्ष बने हुए हैं जहां पर आज भी बेशुमार धन दौलत राजा छोड़ गए। तो दोस्तों I hope हम जानते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी, तब तक के लिए धन्यवाद।